हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर हिंदी का फुल टेस्ट यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं और यहाँ पर हिंदी साहित्य के भी क्वेश्चन होते हैं, तो पूरे टेस्ट को पूरा लगाया करें बेहतर तरीके से और डेली के डेली यहाँ पर देखा करें कि आपके स्कोर कितना जा रहा है, आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं, क्या आपसे गलतियाँ हो रही हैं, इन सब चीज़ों पर आप लोग जरूर ध्यान दिया करें, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद, राम राम, सभी को राम राम, जय भोले। फिर स्टार्ट किया जाए, राम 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 राम। चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जल प्लावन भारतीय इतिहास की एक ऐसी प्राचीन घटना है जिसको आधार बनाकर छायावाद युग में एक महाकाव्य लिखा गया, उसका नाम इनमें से क्या है। चलिए यहाँ पर जवाब देना है। देखिए पहला ही क्वेश्चन आपका काफी अच्छा है, यहाँ पर दिया है कि जल प्लावन भारतीय इतिहास की एक ऐसी प्राचीन घटना है जिसको आधार बनाकर छायावाद युग में एक महाकाव्य लिखा गया, उसका नाम क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर कामायनी। कामायनी जो कि आपकी जयशंकर प्रसाद के, ऑप्शन सी नंबर इसका राइट। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आपका आ गया है बावन नंबर, कह रहा आपसे शब्दार्थों सहित काव्यम या उक्त किसकी है। चलिए यहाँ पर बताना है, क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है शब्दार्थों सहित काव्यम या उक्त किसकी है। दोस्तों यहाँ पर आंसर आपका जो आंसर बनेगा वो आपका सी हो जाएगा भामा। किसकी है? भामा। इसका जो आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए या पंक्ति के रचयिता कौन है। चलिए भैया इस पंक्ति के रचयिता पूछा गया है और यहाँ पर तिरपन का ऑप्शन देखिए लगभग जवाब यहाँ पर आ रहा है ऑप्शन सी नहीं ऑप्शन डी कबीर दास बनेगा। याद रखिए कबीर दास इसका जो आंसर है यहाँ पर राइट बनेगा। दोस्तों आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको हमने आपको पढ़ाया भी है, है ना, बहुत अच्छी तरीके से। यहाँ पर आपका आंसर जो बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए चौवन नंबर में, और चौवन का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर सी हो जाएगा, सोलह होती हैं, है ना। आपका जवाब इनमें से बनेगा क्या, यहाँ पर सी नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर कह रहा है भक्तिकालीन कवियों में एक ऐसी ख्याति लब्ध रचना थी जो अपने काव्य में लोकव्यापी प्रभाव वाले कर्म और लोकव्यापिनी दशाओं के दशाओं के वर्णन में माहिर था, वो आपके कौन सा है। मतलब यहाँ पर लोकव्यापी प्रभाव वाले कर्म लोकव्यापिनी दशाओं के वर्णन में माहिर था। दोस्तों यहाँ पर देखिए पचपन का ऑप्शन जो बनेगा यहाँ पर सी, ये तुलसीदास आपके हैं दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है रसिक प्रिया के रचयिता कौन है। रसिक प्रिया के रचयिता इनमें से कौन है? रसिक प्रिया केशवदास, बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है वो आपका ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, रसिक प्रिया केशवदास बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कुटज के रचयिता कौन है। कुटज के रचयिता कौन है भाई? कुटज हजारी प्रसाद द्विवेदी, है ना, बहुत बार पढ़े हैं, इजी क्वेश्चन है और हमेशा पूछा भी जाता है, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखो दिया है मसी कागज छुओ नहीं कलम गही नहीं हाथ, इस पंक्ति के रचयिता कौन है।
चलिए अट्ठावन का ऑप्शन देना है और अट्ठावन की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या बनेगा। चलिए मतलब मैंने कभी कागज नहीं छुआ है, ना कभी कलम में हाथ लेकर लिखा है। ये कबीर दास जी हैं, ऑप्शन आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, कह रहा आपसे चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? चलिए यहाँ पर ऑप्शन देना है और दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर जो 59 का है वो ऑप्शन राइट हो जाएगा डी। याद रखिए ये रहीम जी के द्वारा आपकी पंक्ति है दोस्तों। इस दोहे में रहीम जी यह कहने का प्रयास कर रहे हैं कि जो सज्जन पुरुष होते हैं उन पर बुराइयों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है दोस्तों, ये इनका मतलब है, ऑप्शन डी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि जब जब होए धर्म की हानि बाढ़े असुर अधम अभिमानी, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस टेस्ट सीरीज में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर इस प्रकार के भी रखे जाते हैं, है ना। हर प्रकार के समय में परिवर्तन होता है, हमारी टेस्ट सीरीज हमेशा आपको बदली हुई मिलेगी, एक जैसी आपको नहीं मिलेगी कि हाँ आपको वही वर्णमाला के ही क्वेश्चन मिले, वही आपके छंद के मिले या आपको पर्यायवाची ही मिले, ऐसा आपको कभी प्रतीत नहीं हुआ होगा। हर एक क्लास में आपको नयापन देखने को आपको जरूर मिलता है। तो भैया आपको तभी कहते हैं कि आप चैनल से जुड़े रहिए, लाइक शेयर भी करते रहिए, जितने लोग यहाँ पर जुड़ते रहे हैं, और नया नया ज्ञान भी लेते रहिए। और आपके ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम में पूछे वाले होते हैं, है ना। देखिए यहाँ पर जो आपका आंसर आपका दिया गया है दोस्तों, तो आपका जो साठ नंबर है वो आपसे बनेगा दोस्तों बी, याद रखिए तुलसीदास, यहाँ पर राइट हो जाएगा, तुलसीदास हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है राजगृह में कौन सा समास है? राजगृह में समास पूछा गया है और राजगृह में जो समास है दोस्तों इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर देखिए इकसठ नंबर में और इकसठ का ऑप्शन बनेगा दोस्तों राजगृह, है ना। तो यहाँ पर ग्रह जो आपका है वो उतना आपका कह सकते हैं यही प्रधान है, और जब अंतिम पद प्रधान होता है वो आपका तत्पुरुष समास होता है, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका ये नंबर है राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि कामायनी किसकी रचना है? बताइएगा कि कामायनी किसकी रचना है, कामायनी किसकी रचना है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका आंसर जो आपका बनेगा यहाँ पर राइट इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर जवाब देना है बासठ नंबर में, और बासठ का जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? तो देखिए जयशंकर प्रसाद इसका जो आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है इतिहास शब्द का शुद्ध विशेषण क्या होता है? चलिए बताइएगा इतिहास शब्द का जो शुद्ध विशेषण होता है इनमें से क्या हो जाएगा? इतिहास का विशेषण दोस्तों होता है ऐतिहासिक होता है, कहीं लिखा है यहाँ पर देखिए ऐतिहासिक लो लिखा है, ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट हो जाएगा, ऐतिहासिक हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है कि महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ पर है? यहाँ पर जवाब देना है दोस्तों, आपका आंसर क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ पर है?
चौसठ की अगर बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर देखिए ये आपके वर्धा में है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा दोस्तों। और ये जो आपका है उन्नीस सौ सत्तानवे में जब भारत की संसद द्वारा एक अधिनियम पारित किया गया था महात्मा गांधी, है ना, ये स्थापना राष्ट्रपिता की कर्म भूमि वर्धा में की गई थी, ऑप्शन डी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया है राजेंद्र कुमार द्वारा संपादित पुस्तक आलोचना का विवेक किस विधा से संबंधित है? चलिए बताइएगा, आलोचना का विवेक ये जो संभावित है ये किस विधा से संबंधित है दोस्तों? यहाँ पर देखिए पैंसठ को ऑप्शन देना है। यहाँ पर दोस्तों ये आलोचना है, क्या है? आलोचनात्मक कृति है। यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है वो आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे दिया गया है, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है कि आसमान पर चढ़ाने का अर्थ क्या होता है? आसमान पर चढ़ाने का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखा होगा कि किसी की बहुत ज़्यादा प्रशंसा कर लीजिए, जब आपको क्या हो उससे काम निकालना हो, जब आपको दोस्तों उससे पार्टी लेना हो, है ना, तो भैया उसको क्या कर दीजिए, गदगद कर दीजिए, बहुत अधिक प्रशंसा कर दीजिए, ऑटोमेटिक आपकी तरह आकर्षित हो जाएगा। यहाँ पर आंसर आपका डी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए जवाब देना है कि वीर गाथा काल के सर्वश्रेष्ठ कवि जो माने जाते हैं इनमें से कौन हो जाएंगे? दोस्तों सड़सठ की अगर बात करें तो आपका जो आंसर है यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा? देखिए आपका चंद बरदाई यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा, चंद बरदाई बन जाएगा। ये काफी अच्छे कवि आपके सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? पृथ्वीराज रासो के रचनाकार पूछा गया दोस्तों, यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर चंद बरदाई इसका आंसर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे कबीर की भाषा कैसी है? चलिए कबीर दास की जो भाषा है वो आपकी कैसी है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कबीर की भाषी भाषा जो थी सदुकड़ी और पंचमेल खिचड़ी थी, है ना। इनको भाई बहुत शामिल भाषाएं इनमें, राजस्थानी, हरियाणवी, पंजाबी, खड़ी बोली, अवधी, ब्रजभाषा, मतलब इनको कई भाषाओं को ज्ञान बहुत अच्छी तरीके से था, बोलियों का ज्ञान था, इसलिए यहाँ पर जो आंसर आपका बनेगा उनहत्तर का ऑप्शन देखिए जवाब सबका सही है। हम लॉक करते हैं ऑप्शन बी को और आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है शिवा बावनी के रचनाकार कौन है? शिवा बावनी के रचनाकार में से कौन है? शिवा बावनी के रचनाकार। दोस्तों यहाँ पर देखिए सत्तर की अगर बात करते हैं तो दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर देखिए सी, यहाँ पर भूषण हो जाएंगे। कौन? यहाँ पर भूषण, यहाँ पर आंसर जो आपका है वो आपका राइट हो जाएगा, सी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे भक्ति काल की रामाश्रयी शाखा के निम्न में से कौन से कवि हैं? यहाँ पर बताना है कि भक्ति काल के रामाश्रयी शाखा के इनमें से कौन कवि हैं। आपका जो आंसर है दोस्तों राइट इनमें से क्या हो जाएगा?
यहाँ पर देखिए इकहत्तर का जो ऑप्शन दिया गया है वो आपका हो जाएगा तुलसीदास। कौन है? तुलसीदास इसका जो आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा भक्ति काल भक्त काल में एक ऐसा कवि हुआ जिसने अपने भाव व्यक्त करने के लिए उर्दू, फारसी, खड़ी बोली आदि के भावों का मुक्त उपयोग किया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका आंसर है बहत्तर नंबर में वो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ये है आपके कबीरदास। कौन है भाई? कबीरदास इसका आंसर राइट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, कह रहा आपसे हिंदी के प्रथम गद्यकार कौन है? हिंदी के प्रथम गद्यकार पूछा गया है। और दोस्तों यहाँ पर ये जो आपके हैं कौन? आपके लल्लू लाल जी, ठीक है। यहाँ पर आंसर जो आपका है वो आपका सी सॉरी बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। और आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे राग दरबारी उपन्यास के रचयिता कौन है? राग दरबारी उपन्यास के रचयिता पूछा गया है। और यहाँ पर दोस्तों 74 का ऑप्शन देना है। 74 का ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? श्री लाल शुक्ल। कौन सा है? यहाँ पर आंसर बी श्री लाल शुक्ल इसका आंसर है राइट हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, क्या आपसे पूस की रात कहानी के रचनाकार, पूस की रात कहानी के रचनाकार इनमें से कौन है? यहाँ पर देखिए 75। और दोस्तों यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा क्या हो जाएगा? सबको जवाब देना है, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत बार आपने पढ़ा है। यहाँ पर देखिए आपका जवाब पहला ही बिल्कुल राइट आ रहा है, सबका जवाब सही है। यहाँ पर आपका ये नंबर है प्रेमचंद, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे पाली को पाटिल से उत्पन्न मानने वाले विद्वान का नाम इनमें से कौन है? कह रहा है पाली को पाटिल से उत्पन्न मानने वाले विद्वान का नाम क्या है? डेली कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए आपका आंसर में से क्या हो जाएगा छिहत्तर नंबर में। चलिए भाई पाली को ये है आपके दोस्तों मैक्स मुलर, याद रखिएगा ये आपका आंसर आपका सी मैक्स मुलर जो आपका आंसर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि मेरठ एवं सहारनपुर किस बोली क्षेत्र में है? मेरठ और सहारनपुर में भैया कौन सी बोली बोली जाती है? यहाँ पर जो आपका आंसर है यहाँ पर देखिए 77 में वो ऑप्शन ये हो जाएगा खड़ी बोली। क्या हो जाएगा? खड़ी बोली आपका आंसर राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि किस भाषा में संस्कृत के तत्सम शब्दों का प्रयोग नहीं होता है? किस भाषा में संस्कृत के तत्सम शब्दों का प्रयोग नहीं होता है? तो भैया तत्सम शब्दों का प्रयोग आपके भैया किसमें नहीं होता है? तो आपके उर्दू में नहीं होता है। यहाँ पर 78 को ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? दोस्तों आपको पश्चिमी हिंदी में आपको बताया भी गया है कि यहाँ पर बुंदेली है, ब्रज है, कन्नौजी है, लेकिन बघेली है क्या? ये नहीं आती है तो पूर्वी में आती है दोस्तों। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अध्यक्ष इनमें से कौन थे? चलिए यहाँ पर देखिए अस्सी नंबर में, और अस्सी का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर देखिए मदन मोहन मालवीय आपका जो आंसर है दोस्तों यहाँ पर राइट हो जाएगा, डी नंबर बन जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि आमदनी शब्द किस भाषा से लिया गया है? आमदनी शब्द किस भाषा का है?
यहाँ पर दोस्तों इक्यासी नंबर का ऑप्शन देना है और यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, अरबी भाषा से, अच्छा फारसी भाषा से होगा। यहाँ पर आंसर आपका जो बनेगा वो आपका फारसी भाषा इसका आंसर है, राइट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे तुलसीदास का वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है? तुलसीदास का वह ग्रंथ कौन सा है जिसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है? चलिए यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए अगर बात करें आपके बयासी नंबर में तो आपका बयासी को ऑप्शन देखिए प्रयास सभी लोग करा करें। यहाँ पर जो आपका आंसर है दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए बयासी को ऑप्शन बनेगा सी, ये रामाज्ञा प्रश्नावली है, इसमें ज्योतिष का वर्णन किया गया है। यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे परिवर्तन नामक कविता सर्वप्रथम सुमित्रा नंदन पंत ने पंत के किस कविता संग्रह में संग्रहित है? यहाँ पर जवाब देना है दोस्तों, आपका जो आंसर है यहाँ पर राइट इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए नोट करिएगा तिरासी नंबर में, और तिरासी का जो ऑप्शन बनेगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा पल्लव। क्या हो जाएगा? पल्लव, यहाँ पर आंसर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को और बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, दिए गए विकल्पों में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द इनमें से कौन सा है? यहाँ पर देखिए शुद्ध शब्द इनमें से क्या है। चलिए, पल्लव, सामान्य, कलांतर और परिहास, परिहास दिया गया है चौरासी में। तो दोस्तों यहाँ पर कह रहा है शुद्ध वर्तनी कौन सी है? पल्लव, यहाँ पर गड़बड़ है, कौन सा भैया बताइए जल्दी से, यहाँ पर कौन सा सही है? यहाँ पर शुद्ध पूछा गया है ना, और शुद्ध पूछा गया है तो आप देख सकते हैं ऑप्शन बी की ओर सामान्य, यहाँ पर आंसर है राइट हो जाएगा दोस्तों, सामान्य हो जाएगा। यहाँ पर देखो दिया गया अगला क्वेश्चन, कह रहा आपसे अगला क्वेश्चन है, जो सुमिरत सिद्ध होई गणनायक कवियर बदन करहु अनुग्रह सोई बुद्धि राशि शुभ गुण सदन। यहाँ पर छंद आपसे पूछा गया है, यहाँ पर कौन सा छंद होने वाला है दोस्तों, आपका आंसर में से क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर जो आपका आंसर है छियासी नंबर में, और छियासी का ऑप्शन दोस्तों आपका बनेगा कौन सा? छियासी नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पर डी, याद रखिएगा। यहाँ पर ये सोरठा है, क्योंकि आपको देखो यहाँ पर दोहे को उल्टा होता है, आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर गगन नायक करिवर बदन सही है जो सुमृत, तो दोस्तों ये क्या है, उल्टा लिखा हुआ है और ये दोहे का उल्टा होता है, ये सोरठा होगा, तो डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे ये है, यहाँ पर दिया गया है निरंतर का सही संधिविच्छेद क्या है? निरंतर का सही संधिविच्छेद क्या है? सत्तासी का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है। और निरंतर की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा, निरंतर। ये विसर्ग संधि है, याद रखिएगा, निह विसर्ग और यहाँ पर अंतर, ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, ये विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, मजदूर मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित है, या किस प्रकार का वाक्य है?
दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है, किंतु शब्द आपसे लाया लगा भी है। और दोस्तों यहाँ पर जो आपका अट्ठासी का ऑप्शन दिया गया है वो यहाँ पर राइट इनमें से क्या हो जाएगा? अट्ठासी का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर देखिए अट्ठासी का ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी, ये संयुक्त वाक्य होता है। यहाँ पर आंसर सी राइट हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है। यहाँ पर देखो दिया गया है क्या, बहुत पढ़ी लिखी महिला इस वाक्य के लिए उपयुक्त शब्द इनमें से क्या है? बहुत पढ़ी लिखी जो महिला होती है दोस्तों, है ना, उसे हम लोग क्या कह सकते हैं? यहाँ पर नवासी का ऑप्शन दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर विदुषी कहते हैं, इसे क्या कहते हैं? विदुषी कहा जाता है। आपका जवाब इनमें से हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट दिया गया है निम्नलिखित विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन करिएगा। यहाँ पर तद्भव शब्द इनमें से कौन सा है? चलिए नब्बे नंबर में, नब्बे की अगर बात करें दोस्तों, यहाँ पर देखिए जहाँ भी चाँद सितारे मिल जाए, है ना, तो जहाँ पर चाँद के दर्शन मिल जाए तो दोस्तों याद रखिए वो तद्भव ही होगा, ये तत्समय नहीं होगा। तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर बी नंबर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? यहाँ पर जवाब देना है। और इक्यानवे का ऑप्शन में से क्या बनेगा दोस्तों इक्यानवे नंबर में? तो यहाँ पर जो आपकी है कौन सी, यहाँ पर मराठी वाली भाषा है, यहाँ पर लिपि देवनागरी पूछा गया है, तो आपका आंसर सी राइट हो जाएगा, क्योंकि सिंधी जो लिखी जाती है वो ब्राचल में लिखी जाती है। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है इनमें से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? इनमें से संयुक्त व्यंजन आपसे पूछा गया, संयुक्त व्यंजन। और संयुक्त व्यंजन दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पर आपका संयुक्त व्यंजन क्या हो जाएगा? डी नंबर सही जवाब है। यहाँ पर जो आंसर होगा, चलिए यहाँ पर संयुक्त व्यंजन जो ऑप्शन है वो आपका डी राइट हो जाएगा। आप सभी लोग जानते हैं कि ये जो आपका बनता है वो जय धन इया से बनता है, अर्थात ये संयुक्त है और आपके चार संयुक्त व्यंजन होते हैं। यहाँ पर दिया गया है कि सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर बताना है कि सूर्य का स्त्रीलिंग में से क्या होता है। नेट खत्म हो गया तो भैया आप लोग नेट की व्यवस्था पहले से कर लिया करें ना, काहे खत्म कर दिया करते हैं। यहाँ पर देखो सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग में से क्या होता है, तो सूर्य का सूर्या होगा क्या भैया? यहाँ पर तिरानवे का ऑप्शन देना है सूर्य का, यहाँ पर सूर्या, और सूर्या कौन? वो जो आपका क्रिकेट वाला सूर्य, वही है क्या भाई? यहाँ पर आंसर आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा सूर्य। अगला क्वेश्चन दिया गया है हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को इस नाम से भी अभिहित किया जाता है। यहाँ पर देखो दिया गया है, हाँ यादव जी हैं, सूर्य कुमार यादव। देखिए दिया है हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को इस नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर में से क्या हो जाएगा? तो चलिए यहाँ पर चौरानवे का ऑप्शन बी हो जाएगा, गद्य काल कहते हैं। याद रखिएगा कि हिंदी साहित्य के <clears throat> आधुनिक काल को गद्य काल भी कहा जाता है।
अच्छा तीन सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पर जावे वीर अनेक। ये पंक्ति दोस्तों जो ली गई है ये आपके कहाँ से ली गई है? यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है पंचानवे, वो ऑप्शन में से क्या हो जाएगा? तो दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर बी राइट हो जाएगा दोस्तों, माखनलाल चतुर्वेदी यहाँ पर आंसर राइट हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, गगनचुंबी में कौन सा समास है? गगनचुंबी में समास पूछा गया है। और दोस्तों गगनचुंबी में समास है क्या? यहाँ पर आपका छियानवे का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर तत्पुरुष समास आपका आंसर है राइट हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं का स्थिति काल क्या है? मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं का स्थिति काल दोस्तों सत्तानवे का ऑप्शन के यहाँ पर देखा जाए तो ये पाँच सौ ईस्वी पूर्व से एक हजार ईस्वी पूर्व का जो समय है वो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा है। यहाँ पर ऑप्शन जो बनेगा आपका डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है? अभ्युदय शब्द में संधि पूछा गया है। और दोस्तों अभ्युदय यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठानवे का ऑप्शन क्या हो जाएगा? यण संधि हो जाएगा, सी राइट बनेगा। अगला है कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय पूछा गया है। और दोस्तों यहाँ पर 99 की अगर बात करें तो ऑप्शन देखते हो यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा? कनिष्ठ में यहाँ पर पूछा है प्रत्यय क्या है। चलिए इष्ट हो जाएगा, इष्ट हो जाएगा। चलिए जल्दी से बताइएगा कि कनिष्ठ होता है या कनिष्ठ हो जाएगा। यहाँ पर दिया गया है कनिष्ठ में प्रत्यय क्या है। अच्छा भैया इष्ट होता है, याद रखिए यहाँ पर इष्ट होता नहीं है, इष्ट होता है। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि जिसने देश के साथ विश्वासघात किया है उस वाक्य के लिए सही शब्द इनमें से क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जिसने देश के साथ विश्वासघात किया है वो आपके देशद्रोही कहते हैं। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे दिया गया है, इनमें से निराला की कविता कौन सी है? इनमें से निराला की कविता बताना है दोस्तों, इनमें से निराला की कौन सी कविता है? यहाँ पर आंसर में से क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए तुलसीदास, यहाँ पर जो आंसर है वो आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा, तुलसीदास बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से कौन सी रचना अवधि में नहीं है? इनमें से कौन सी रचना अवधि में नहीं है दोस्तों, पचपन नंबर में। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी अवधि में है पद्मावत है, मधुमालती है, हंस जवाहर है, लेकिन कवितावली दोस्तों ये ब्रज में है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि गोदान किसकी कृति है? गोदान किसकी कृति है दोस्तों? गोदान, जो कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये इनका अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण उपन्यास माना जाता है। और यहाँ पर जो आंसर आपका दिया है छप्पन नंबर में वो ऑप्शन बी यहाँ पर प्रेमचंद आपका आंसर है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे दिया गया है, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है? राम की शक्ति पूजा के रचनाकार यहाँ पर सत्तावन का ऑप्शन देना है। और दोस्तों यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा क्या? Suryakant Tripathi Nirala, option C right बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, बीजक किसकी रचना है? बीजक किसकी रचना है?
चलिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर, यहाँ पर बताइए जल्दी से। अगर आपसे बीजक किसकी रचना है तो आपका आंसर सी, यहाँ पर कबीर दास आपका आंसर है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, भ्रमर गीत के रचयिता कौन है? भ्रमर गीत के रचयिता, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? चलिए 59 का ऑप्शन देना है और 59 का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो दोस्तों यहाँ पर 59 का ऑप्शन ये हो जाएगा, सूरदास हो जाएगा, सूरदास हो जाएगा, है ना। और यहाँ पर देखो सूरदास के साथ साथ नंददास, परमानंद दास, है ना, कई लोगों ने भ्रमर गीत की रचना किया है। यहाँ पर जो आंसर आपका ये नंबर इसका बनेगा। अगला दिया गया है, दशरथ सुत त्यों लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, ये किसकी रचना की पंक्तियां हैं? चलिए भैया यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? कबीरदास हो जाएगा। साठ का ऑप्शन बनेगा कौन सा? यहाँ पर आंसर दोस्तों आपका कौन बनेगा? बी आपको लगाना है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? चिंतामणि दोस्तों ये निबंध संग्रह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दोस्तों बासठ का ऑप्शन देना है और बासठ की अगर बात करें तो ये है आपका अठारह सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई थी। जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर ये नंबर है। और आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, इनमें से सुप्रसिद्ध आंचलिक उपन्यासकार इनमें से कौन है? चलिए जवाब देना है, इसमें से आंचलिक उपन्यासकार पूछा गया है और आंचलिक उपन्यासकार में यहाँ पर किसका नाम आता है दोस्तों? यहाँ पर तिरसठ का ऑप्शन दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके जो है फणीश्वरनाथ रेणु, है ना, फणीश्वरनाथ रेणु आपका आंसर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि रामचरितमानस में कांड का सही क्रम इनमें से क्या है? तो आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग जो होती है वो आपके बाल कांड से होती है, अयोध्या कांड, सुंदर कांड, लंका कांड। ये यहाँ पर ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। वैसे सातों कांड हमने आपको पढ़ा भी दिया है, है ना, तो आपको जरूर रटे होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि कवि वचन सुधा के संपादक कौन थे? कवि वचन सुधा के संपादक इनमें से कौन थे? यहाँ पर देखिए आपका जवाब है पैंसठ नंबर में, और इसका जो ऑप्शन देना है वो आपको भर भर के कमेंट बॉक्स में देना है। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में भर भर के देना। धन्यवाद सभी को, जय हिंद, सभी को जय हिंद, सभी को।